नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने mobile फ़ोन को कैसे reset कर सकते हैं। आजकल reset करते टाइम काफ़ी प्रॉब्लम आती है, काफ़ी पासवर्ड्स वगैरह और काफ़ी चीज़ें ऐसी है जो एक्टिवेट करनी पड़ती है, उसके बाद ही आप अपने फ़ोन को reset कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको फ़ोन को reset करना है। तो चलिए मेरे फ़ोन की स्क्रीन पे चलते हैं जहाँ पे मैं आपको पूरा पूरा प्रोसेस बताऊंगा। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको डेली मिलती रहे।
अभी हम मेरे फ़ोन की स्क्रीन पे आ गए। ये मेरा वीवो का फ़ोन है। तो अब हम इसकी सेटिंग में जाएंगे, जहाँ पे हमें सीधा सिस्टम मैनेजमेंट के ऊपर जाना है, जहाँ पे हमें हमारा reset करने का ऑप्शन मिलेगा। तो अब हम इसका सिस्टम मैनेजमेंट को ओपन करते हैं और यहाँ पे नीचे की तरफ बैकअप और reset, reset का ऑप्शन है, इसके ऊपर जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपका इरेज डाटा का ऑप्शन है, जो सबसे नीचे वाला है, इरेज का होगा, कई बार फॉर्मेट का भी होता है, वहाँ पे आपको जाना है। और उसके बाद यहाँ पे आपका फॉर्मेट फ़ोन स्टोरेज, जिसके अंदर आपकी फ़ोटो, वीडियो, फाइल सारी चीज़ें होती हैं, वो सब है। आपको अगर फॉर्मेट करनी है तो आप उन सब चीज़ों को सिलेक्ट कर सकते हो यहाँ से। उसके बाद आपके यहाँ पे जितने भी अकाउंट है, फेसबुक, यूट्यूब वगैरह के, वो सब है। जैसे ही आप यहाँ पे अपना पासवर्ड डालोगे, उसके बाद ये आपसे पाँच छः सेकंड का टाइम मांगेगा कि आपको अभी भी अगर डाटा नहीं चाहिए तो आप यहाँ से छोड़ सकते हो, लेकिन आपको डायरेक्ट उसके ऊपर क्लिक करना है पाँच सेकंड का वेट करके, और आपका ये फ़ोन reset होना स्टार्ट हो जाएगा। एम आई के फ़ोन के अंदर भी कई बार ये चीज़ें होती हैं कि उनके अंदर आप अगर ढूंढोगे तो आपको दूसरी जगह पे ऑप्शन मिलेगा। और कई बार क्या होता है कि अगर आपका डेवलपर ऑप्शन स्टार्ट नहीं है, आपको बिल्ड नंबर के ऊपर बार बार क्लिक करना है पाँच छः बार, आपका फिर डेवलपर ऑप्शन क्लिक ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप इसको reset कर सकते हो। कई फ़ोन में ये प्रॉब्लम आती है, अगर आप ट्राई करते हो तो आपको कई बार ये reset करने की परमिशन नहीं देता है, तो आप उसके बाद उसको reset कर सकते हो। अब ये मेरा पूरा का पूरा डाटा क्लियर कर रहा है जो मेरे फ़ोन के अंदर है। हम इसको पूरे पूरे डाटा को पहले क्लियर करेंगे, उसके बाद इसको दोबारा से स्टार्ट कैसे करना है वो सब चीज़ें भी मैं आपको अभी बताता हूँ कि कैसे कैसे इसमें प्रोसेस होएगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ अपने चैनल पर लेकर आते रहते हैं। ये हमारा फ़ोन ऑलमोस्ट क्लियर हो चुका है। क्लियर होने के बाद ये कुछ टाइम लेगा, जो आपके फ़ोन के अंदर जितना भी डाटा है और जितनी भी सेटिंग्स है और जितने अकाउंट है उन सबको ये डिलीट कर देगा। तो अब हम ये वेट करते हैं, तीन चार सेकंड डिलीट होने देते हैं। तो अब ये हमारा पूरा फ़ोन डिलीट हो चुका है और ये हमारा फाइन टच ओ एस दो वीवो का है वो शुरू हो चुका है। और अब यहाँ पे हमें लैंग्वेज वगैरह सेलेक्ट करनी है। अब ये हमारा दोबारा से बिल्कुल जो नया फ़ोन होता है वो ऑप्शन आ गए हैं।
और आपका पूरा का पूरा डाटा और सब कुछ इसका क्लियर हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ पे अगर आपने सिम डाली है तो सिम का नेट भी ऑन कर सकते हो, वरना आप जैसे मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया है तो वाईफाई से भी कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद इसके अंदर ऑप्शन आता है कि आपको अगर अपने पुराने फ़ोन से डाटा लेना है तो आप कैसे लोगे, वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन मुझे कोई डाटा नहीं लेना है तो मैं सीधा इसको स्किप करके आगे बढ़ता हूँ। उसके बाद जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपकी जीमेल आईडी मांगेगा और आप जीमेल आईडी डाल के इसको स्टार्ट कर सकते हो।
आई होप अब आप लोगों को समझ आ गया होगा कैसे कैसे आपको अपना फ़ोन reset करना है और कैसे कैसे उसके अंदर प्रोसेस करनी है। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या आपका कोई भी सुझाव है तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, हम आपकी पूरी पूरी सहायता करने की कोशिश करेंगे। और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।